जी वीवस मुक्त से साइए खंपोई साब वापिस अची जुकाए हूँ जेदा मामा कीचे तो ब्रेक खंपोई जैने वापिस इंडासें तो कुछ नावा महमाना सां की जॉएन करना सुएक लिए बहतरी शक्सियत असां की जॉएन करेवा है अईसाइजन जो तालुक आर्मी साइमाचला सां रिटारीड करना लाहिन जनाब रहान साब असलम अलेकूम आपको खुश्चामदीर कहते हैं तेंकी सो मच और हमारे साथ पहले से हमारे साथ मौजोध हैं तो आपसे भी हम गुफ्तگू को आंगे कंचिनू करेंगे आज हम सेल अजादी से लेकर अब तक आप इस मामले को किस सरीके से देखते हैं और आप क्या समझते हैं किसका हल क्या होना चाहिए क्योंके आप आर्मी में रह चुके हैं यहिनल आपने बहुत बारी की से चीज़ों को देखा होगा शाइद हम ने उस तरीके से नहीं देखा है मैड़ थी पॉर्शन ठीक है ना तीन पॉर्शन और बाइस डिस्ट्रिक्स है तुनिट्व डिस्ट्रिक्स अच्छा एक थोड़ा सा हम लोगों के जहन में यह आता है कि जब बौर्डर की हम बात करते हैं तो वह यह हुता है कि शायद इस ए लाइन एक स्ट्रेट सी लाइन है जो म अजिंटरो को आपना पकस्तान एंड एंडिया में जो खास्तान एंडिया जो देली सुआ ए इंडिया में उसके बादेरी कंडरी में यह जो एक काश्मीर कशमीर इंडिया ली साइव बद्धिया टार्यमी शाह जो वह ठलंग है कि बै। pena की है आ मतलब है पुल Bitte अ के कबजा उन ने किया हुए कि इसका सुलूशन तो देखें सुलूशन किसी भी जगा करना वो अवाम की मर्जी سे होता है अवाम की मर्जी से? बिलकुль सभी जो आप हमांते हैं और यह भी स्मझते हैं इसका सुलूशन ये है के उदर रिफनिटम बेहम हुग है आपको पता है शे माद के जईए लाख से जएड़ार्मी वैटि होई है यह पुछ से लाख पुछ से छियन ऐार्मी आपकी वाद की उडरी जो जो के इंडियन आर्मी उदर बैटि हूई है मकबुजह के लि velocidad क裡面 आप सिर्फ आप एक डिस्टिक्ट मैं समझता हूँ कि आप कहलें जम्मू मेरे खेल में जम्मू के अंदर क्योंकि हिंदू अबादी का तनासुब मुसल्मान अबादी से थोड़ा सा जैदा है ज्यादा है तो इस वज़ा से वहां पे आप कह सकते हैं कि थोड़ा सा पुरम हा हैं बागी आप देख लें जितने बीएप अलमा हो गया इसलामबाद हो गया अंधनाग वगयरा हर चगा पे इंडियन फॉजीयों ने जुम का बजार गरम किया हुए है पैलेट गन्स केमिकल वैपन्स सारे आप देखें कि हर चीज़ वह दर उसको इस्तमाल कर रहे हैं उन सारे जो उनके प्र मशिया और लॉफस्य को इसी तरीके से उनकी हखूँख हैं जब आप खूख नहीं कि अज़ए और परिर रसे को और जहाँन आप यहे देखंगे वन्मेरय चाहिआ है उसके बुनियादी जो और अर्टों के माट्यों के पचों के अडो का बच्चों के का ही बनाया हुआ जाए वो है अपना फारुक अबदुल्ह है या उसकी मुफ्ती साहब आ गए है ठीक है ना इसी तरीके से चल दे रहना है हाँ बिल्कुल इसका बेस्ट हल यह है कि उनको आप आजादिये इजार दें एक राय आप जो उनका जो उनका चाहते हैं वो आप उन को रिफ्रेंडम करें एक बिश्क मैं यह बात नहीं करता मैं बड़ा एक रूठीन की बात करो हुँ फिर बात यह है कि यूएन आपकी क्या कर रही है एक यूएन का काम यह था कि यूएन के कराटातों के तनाजुर में हल होना चाहिए था क्या हल हुआ है मुझे बतादे य भी जो किसी मसले का नहीं नेकला ना मैं पैदा भी नही थी मैं तब सुनती आ रहूं कि कश्मीर आजाद होगा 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 लेकिन अब खुछ भी संभाल चुके हैं, समझ भी चुके हैं चीजों को लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ इसमें बेस्ट यही है कि जब तक आप उनको इजार आजादी नहीं देए नहीं रेफेरंडम के पॉइंट ऑफियो से मेरा यही पॉइंट है ठीक है नहीं वो रहना चाहते है पाकस्तान के साथ और वो हिस्सा भी पाकस्तान का है जब डिस्ट्रिपिशन होई थी पांडरी कम बहुत सारी रियास्ते हैं जिनका मैं नाम लेसेता हूँ हैदरबाद हो गई आपकी ठीक है ना फिलोसपूर जालंदर गुर्दार्सपूर यह सारे जो एरिये थे यह पाकिसान के साथ आने थे पाकिसान के साथ करने थे इन्हों ने आप देखें कि हिंदु हाना जहनियत तो आप समझती हैं सारी इन्हों डिस्ट्रिबिशन इस पाकिस्तान की भी ऐसी की थी कि आपके पास रोड रूट नहीं था रोड रूट अवेलिबल होना चाहिए था कैसे हो सकता है मुझे बताएं एक घर से आपने दूसरे घर में जाना है तो बीच में आप पता लगए कि द हमारी नियत हैं बिल्कुटी है सार माशाला बहुत अच्छी बात की सरसे भी सवाले से उपिनियन जाना चाहेंगे आपने सर की बातें सुनी माशाला बहुत ही जो हम चाहते हैं कि ज़रा प्यार से मामला हल हो सकते हैं बजाए कि इन्पहा पसंदी पर हम भी उतर आएं क्यो इन्पहामला जो हैं उनको हम बाद में देखेंगे तो आप मतफिक हैं या आपकी राए मेरी बहुत सरी बातों में मतफिक भी हैं और कुछ बातों में मैं एकतलाफ भी रखता हूँ जह तक अवाम की बात है तो अवाम तो बिचारी 73 साल से कश्मीर की मर रही है और पाकिस् पाकिस्तान से जो सबसे ज्यादा कश्मीरियों की जो मदद करते थे उस जमात को सबसे बड़ा दैशतगर अमरीका और बरतानिया करार दे रहा है वो खुराग पुंचाते थे डोनेशन पुंचाते थे यहां से कटी करकर पाइपलाइन उन्होंने एक काड़ दी थी कश्मी जो पाकिस्तान के साथ जाना चाहते थे खुराग की पानी की वो अपने तोर पर जान पर खेल कर उन लोगों को खाना पुंचाते थे पानी पुंचाते थे जिनको आपने दैशतगर करार दे दिया पहली चीज़ नमबर टू देखें मैं यह समझता हूँ कि एक घर का जो सर पाइड होना चाहरे हूँ अगर सरबराद चाहा होगा तो उनको कंट्रोल कर लेगा कंट्रोल कर लेगा या इकोली मैं इसको देखें सिंपल देशील अलफाज में बात कर रहा हूँ हमारे आना फॉरंग फेर का मिनिस्टर अच्छा है ना हमारी कोई खारजा पालसी है जो इसको पाइड देशनी जाके बयान करेगा हम तो उनको अपने मसले पाकिस्तान के इंटरनल sow pén when को ब्रीफ कर सके कि कुछमीर को जान तो जाना पसंद किया जो हमरे उपर बैटे हूं च्रही क्वेर को ब्रीफ करना चाहीं ता ना दुनिया के अंदर जिस तरह का तासूर देने हमारे माज़द के साथ मैं यह नहीं कहूंगा कि आपका चैनल कुछ ऐसे चैनल भी हैं जो इंडिया के पेरोल पर है ठीक है जहां इंडिया से उनको फंड आता है डूनिशन आती है और उन्होंने कश्मीर को उस तरह जागर नहीं किया और हमारी कौ हमें उस तरह का शोर भी बेदार नहीं हुआ क्यूंके हमने एक खला पैदा कर दी जात पे बरादरी पे लासानियत पे तासुप पे उननीस सो मेरे खेले सतरह में बरतानिया के वह एक राइटर था जिसने किताब लिखी थी कि मुसल्मानों को अगर तोड़ना है मुसल्मान उनीस सो सतरह ली किताब पे इंप्लीमेंट किर रहे हैं अलिए सर आप से जाना चाहूंगी 1857 की जंग एकिनन आपको याद होगी यो में दिफा उसमें हमारी फोर्स का किरदार भी एकिनन आपके सामने होगा आपसे बहतर कोई नहीं बया कर सकता लेकिन अवाम का किरदार हमारी आँखों के सामने था तो कश्मीर के मामले में आप इन दोनों पहलों को किस सरा देखते हैं मैं पहले थोड़े सुरी आपके बात कर रहते हैं जी जी बद्कुलाब कंचिनी दे सकते हैं मेरा पॉइंट आप यू यह है कि जो इन्होंने गॉर्मेंट लेवल वाली बा यही होता था कि जो Baisic needs होती हρεί है अवाम की उससे हुष का था थी हुष को कि दा वाह हुख भी को मतलब ही ना रहे सारोकारी ना रहे मैं आज की बात करता हूँ हमारी खुशी का क्या आलम होता है कि आयद के दिनों में साथ दिन सी एंजी खुली होगी एक लिए जिया एक दिन खुली होगी है तो यह साथ धिन खुली भात बात बजली का रेट प्रड़ जो है दूर पैसे साज़ा होगी हुँँ ठीक ना बिसिकली हम बासिक नीश के अधर उलज गये है राइट अवाम ठी इतना उलचा दिया है कि हम कुए के मेंड़क बन गए और हम उस कुए से बाहर निकल के उस समंदर को नहीं देखना चाहरे जिसके अदर आप अजादी के साथ तैयर सकें ठीक है जब तक हम बेसिक नीड्स के अंदर से नहीं निकलेंगे हमारी सोच ब्राइड नहीं होगी चाह आपने एक चीज को उजागर करना होता है आपका एक प्राबलम है ना बच्चा बच्चे को भूक लगती है वो रोता है तो माँ को पता लगता है इसको भूक लगी है या इसको प्राबलम है इसके पेट में दर्द है इसको ग्राइफटर देना है या इसको दूर देना है था ना हमें रोने का तो मौका यह दिया गया और रोने का मौका किसने देना है इसा अपको इस फोरम के उपर विजागर नहीं नहीं और पफेला है क्योंकि इतने अर्षा से हम लोग देख रहे हैं कि मुजाकरात दोनों मुमाले के दर्मियान हो रहे हमारे पाकसान से कई सफारतकार गए लेकिन कोई हमें पॉजिटिव कोई भी रिजल्ट नहीं मिला या कोई एक एक दान कि अमीद की कोई किरन दिख जाए वो हमें किरन नही नहीं देखी तो इस हवाले से आप क्या गएं कि सफारतकारी हमारी जो पॉलिसी इस हवाले से जो हमने बनाई है उसमें क्या वीक पॉइंट्स हैं और क्या होनी चाहिए कि हम स्ट्रॉंगली उन से बात कर सके और अपने मुफादात जो है या अपने उस जमीन के हिस्से को जो के हमारे लिए बड़ी हैसियत रखता है उसको हमाँजाद के आवाज सके इस तरह भाई जने भी थोड़ी दियर पहले बात की थी केमिकल त्यार वहां पर इस्तमाल किये गए मैं यहां से शुरू करता हूँ पूरी दुनिया ने आवाज उठाई कई लोग बिचारे हमा ने लिए यह जिर्णी है लोग इंद भी जिर्णाद के रिखे लिए उसकी तरह से क्या सबया से बिडिया ने शोड डला ने शोड डला बाबा कश्मीर कमेडिका चेहधा चाल मंत तो ने गया कि माज़व के सावव तो धूनिया है अभी लोग जोड़ के साववत कि एहां आपने आपको चमकाने के लिए लगते जब उलेक्शना आए ए जब झाले जाते हैं वह पिखले जाते हैं जब एक जय經betippyर में जले मोग एप खरी आ पिरी जाते हैं लोग इषी पे रजी और रादी कि मेरे जोराइ उरी जानी हो रहा है हमें यह वोत है कि हम अपने घर में बटे कि मेर घरी थीक चले जाना मेरा झानि सो जड़ घर में Clock ना सब्सक्राइन को उखते हम अजय में आजोड़ अजए हम अजों आज में उतलि प्रावलम प्रावली तो जब तक हम हाय लेवल पे वर्लड के लेवल पे देखे हम चलाए चीखेंगे नहीं चीजों को सही उजागर नहीं करेंगे अच्छा मैं वह जो आप बॉर्डर वली बात करेंगे तो आपने एक सवाल किया था मैं आप सवरी माज़िद के साथ मैं आपकी बात का तुम停 हमें के बातरी बाते हैं थी तुम कि आपकी इसे को प़िए हुआू है तक तुम